नमस्कार, आज दर्शरोंकों की भारी मांग आई है चंद्रगहन के विषय में, और विदेसों से भी बहुत लोगों के समचार आ रहें कि चंद्र ग्रहन के विशे में एक बार और प्रिकास दाए लिए तो मैं बहुत जल्दी से बिना समय बर्माद किये हुए आपका भी और अपना भी दो-चार चंद बाते ग्रहन के विशे में बताऊंगा आज चंद्र ग्रहन शाम को चार बज़ कर पांच मिनट पर को बोलते हैं पैन्यूम्रा यानि के जब ग्रहन खग्रास चंद्र ग्रहन जब चंद्रमा उद्र होगा और अस्तोगा यह सारा हाल भारत में दिखाई देगा बाकी और देशों में इस्तिति अलग होगी मैं आपको बताना चाहूंगा यह जो ग्रहन है आस्टेलिया में यूएसे तरह नौर्थ इस्ट यूएसे में कैनाडा हिंद दक्षणी प्रसांत महसागर आस्टेलिया और रूस में चंद्रमा जब अस्त होने जा रहा होगा यानि के तब इसको देख सकते हैं रशिया के और आस्टेलिया के लोग कैनाडा ब्राजील और पूर्वी छेतर जो हैं वहां के उद्य के समय यह ग्रहन दिखाई देगा भारत में दोनों समय यह देखा जा सकता है धार्मी कारिये इस दोरान करने चाहिए हवन, पूजा, पाठ, मंत्र, सिध्धी, साधना तथा जितने भी सुब मांगली कारिये हैं रामायन का पाठ, अपने इस्त देव के ताका जो जिसको पूजा करनी है और जो जिस धर्म का व्यक्ति हैं, वो उसके अरुशार पूजा करें जहां तक रोगियों का है उनके बारे में भी हम बात करेंगे गर्वती महिलाओं के बारे में बताएंगे लेकिन जैसे ही ग्रहन समाप्त हो जाता है समाप्त होने के बाद यथा शक्ति दान दे सकते हैं रात का समय होगा तो आप जो दान देंगे उसको ठाली में रख लीजिए अगले दिन जो भी मांगने वाले आएंगे जरुरत मंद लोग उनको आप दान दीजिए यथा शक्ति कोई सीमा नहीं है कि आपको एक किलो चावल दान करना है या दो किलो यह आपकी यथा शक्ति भावना के अनुसार होता है इस दोरान मूर्तियों का सपर्ष मंदिरों में पुजा नहीं होती मंदिरों के कपाट बंद होते हैं खान पान की वस्तु में जो फ्रीज में रखी हैं आपके अबहार रखी हों सूखे आइटम यह हुँ चावल आदी चना डाल उनमें कोई तुलसी का पत्ता नहीं डाना या कुशा नहीं डानी है कुशा और तुलसी सिर्फ बने हुए पतार्त या दूद दही या जो कि आपके सबजी चावल हैं इसमें आप रख सकते हैं वो दूशी तर नहीं होते इसी के साथ साथ ग्रहन के दोरान माली से नहीं करनी है शरील सबजीया नहीं काटनी चाहिए इसके अलावा उस दोरान ऐसा कोई छल कपट का काम मदीरा पान या फिर गाड़ी चला रहे हैं आप डिसिप्लीन के अंदर रहे करके काम परेंगे तो अच्छा रहेगा यह सास्त्रों की परमपरा है तो फुन कुछ रासियों पर कुछ परेशानी भी रहेगी कुछ हल चल रहेगी तो आप निश्चिन्द हो जाएं जिन जिन रासियों को खराब है उसमें सिर्फ यह कहे करके मैं संबोधित करूँगा कि उस रासि के लिए अच्छा है या खराब है अशुग या अशुग है देखिए मेश रासी के लिए अच्छा नहीं है क्योंकि ये ग्रेन मेश रासी पर ही है मेश रासी को जादर सावधानी रखी नहीं है मन मलिन रहेगा गुस्सा आएगा अशांती रहेगी दामपत्ते जीवन में एकदम विस्पोर्ट जैसे इस्थिति आ सकती है धन हानी और बिनावाद की चिंता रहेगी ब्रश रासी को ब्रश रासी को धन हानी पैसे का लेंदेन सही रखें वित्म रासी के लिए ये चेंद्र के हैन बहुत लाव आचानक धन संपदा बहुत बड़ी खुशी देने वाला है ये सब बाते ही मैं ये बता रहा हूँ जिनकी कुनली में और प्रभल पाप ग्रे होगा तो अच्छा फल तुब होगा तो शुब फल कर्क रासी के लिए रोग कर्ष्ट चिंता भाए तथा सिंग रासी के लिए संतान संबंदी और मन में गुट चिंताएं तनाव कर्णिया रासी के लिए किसी भी तरह से ये अच्छा नहीं कहा जा सकता है कर्णिया रासी को धन का लाव बहुत होगा इस चंद ग्रेहन के दोरान लेकिन मन अशांत रहेगा सत्रों से भाए और उनके खिलाफ कोई कौन स्परेशी शड़ियंतर कर सकता है तुला रासी के लिए पती पतनी के बीच में संबंद अच्छे नहीं रहेंगे तनाव हो सकता है जगडा नाकने चुप रहे करके काम चलाएंगे तो अच्छा है ये दू दिन का जो पीरियर है चंद ग्रेहन से एक दिन पहले और एक दिन बाद भी असर करता है ब्रिस्चिक रासी के लिए गुप्त चिंताएं संघर्स परेशानी तनाव चिंता तथा एक आंख में बैठ करके रोने को मन करता है और तुकि धहिया भी चल रही है और चंद्रमा भी खराब है तो ब्रिस्चिक रासी वालों के लिए ये अशांत करने वाला इसन जिया है जिसे किसी का हाथ या पैर जल जाता है कही से अगनी से भय हो गया और उस जले हुए के उपर सुझ चुभा दी जाए तो जो कष्ट होता है वो कष्ट इस चंद ग्रैन में ब्रश्चिक राशी बादों को होगा लेकिन धनु राशी के लिए अधिक खर्च होगा व्यर्थ की भागदोड और उनके काम विलंब से बनेंगे शरीर में अलश्य रहेगा मकर राशी के लिए कार्य सिद्धी एवं लाब देने वाला होगा ये ग्रैन अच्छे वाहन प्राप्तों के यात्रा करने को मिलेगी धन जो मीन राशी है उसको धन हानी की संभावना इसलिए हो सकती है क्योंकि उसके धन अस्थान पर ही ग्रैन है चंद्रमा और राहू भी है लेकिन धन लाब उनको कराएगा जिनका शुब ग्रै है जिनका पाप ग्रै है उनको धन हानी की संभावना बनेगी ये बारा राश पर इस चंद्रेहन का प्रभाव आपको बहुत सारे इसमें प्रिवेंशन लेने हैं बचाओ लेना है जब दो दिन के लिए आप अपने आपको सुरक्षित करने के लिए वाहन चलाते समय ओवर्टेक नहीं करना जिसकी कुंडली में अच्छा ग्रह भी है और अच्छा फल भी दे रहा है उनके लिए भी सावधानी ये है कि बई सड़क पर वो सारे लोग चल रहे होंगे जिनकी ग्रह खराब है जिनके अच्छे हैं तो जिसका ग्रह खराब है वो भी तो टकरा सकता है आप से इसलिए वाहन चलाते समय डिसिप्लीन मेंटेन करना मदीरा पांग ना करन सरकार द्वारा निर्धारित जो भी ट्रफिक के नियम है उनका पालन करना यह सब्द क्यों बार बार मैं दो राह रहा हूँ जब चंद गहना होता है चंद्रमा मन सौ जाता है मन को परिशान करता है मन में अशांती ब्रेन के अंदर मस्तिस्क अंदर थाट जो विचार है उ आपने देखा होगा पुर्णीमा के दिन समुद्र में जुआर भाटा आता है, यानि के चंद्रमा जो के जल है, जल का कारक है, वो जब उच्छाल मारता है, समुद्र का जल, जुआर भाटा, सुनामी आती है, वो चंद्रमा की और अपने तत्व की और आकरशित होता है, इसी अपने मन को शंत रखते हुए अध्यात्म प्रानायाम करें और इस ग्रहन की जो अवधिये उसको अपने परिवार के साथ धार्मिक कारिय करते हुए अपने समय का ध्यान लगते हुए कारिय करें एक बार पून हैं चंद ग्रहन के समय को दुबारा सभी भाई नौट कर लें ग्रहन का सूतक काल भारतिय स्टंडर्ड टाइम के अनुसार चार बजगर पांच मिनट पर आरम होगा इसका जो ग्रहन का स्पर्श काल है वो रात्री को एक बजगर पांच मिनट से आरम हो जाएगा अर्थाथ 28 तारिक की रात और 29 तारिक लग जाएगी उसको जोतिस शास्ति की भाषा में 25 बज़े कहा जाता है 24 बज़े के बाद 25 बज़ते हैं जोतिस की भाषा है उसके बाद 1 बज़ कर 44 मिनट पर अर्थाथ 25 बज़ कर 44 मिनट पर मध्य रात्री में ग्रहन का मध्य काल होगा और ग्रहन का मौक्ष समाप्ति काल रात्री 2 बज़ कर 24 मिनट पर होगा इस समय को नोट कर लेजिए इस दोरान आपको जितने भी prevention लेने हैं, बचाव लेना है, परहिज करने हैं, वो इस दोरान कर सकते हैं, धन्यवाद, नमस्कार.